हेलो एवरीबॉडी, मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम पढ़ेंगे हिस्ट्री। तो ये CLASS9 के first chapter the French revolution का थर्ड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट और सेकेंड पार्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप उसे जाकर के जरूर देखें और इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो के अंत में मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और MCQ डिस्कस किया है जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। लास्ट वीडियो में हमने देखा था जैकोबिन्स के बारे में। ये वही जैकोबिन्स थे जो फ्रांस को द कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क से हटा करके रिपब्लिक की तरफ ले गए थे और इन्होंने पर्सिया और ऑस्ट्रिया के साथ जंग छेड़ दिया था। इन्हें इनका नाम एक कॉन्वेंट पे पड़ा था जिसका नाम था सेंट जैकब, जो कि पेरिस में है। कॉन्वेंट का मतलब होता है एक बिल्डिंग जो कि रिलीजियस लाइफ के लिए यानी कि धार्मिक काम के लिए दान में दी गई है। और इनके जो लीडर थे, जैकोबिन्स के जो लीडर थे, वो थे मैक्सिमिलियन रॉबस्पियरी। और जैकोबिन क्लब के जो मेंबर होते थे वो समाज के निम्न श्रेणी के कट से निकलते थे। जैसे आप देखोगे फ्रांस जो था वो तीन भाग में बटा हुआ था, फर्स्ट स्टेट, सेकेंड स्टेट और थर्ड स्टेट। तो थर्ड स्टेट के भी जो सबसे नीचे पायदान के लोग थे, यानी कि जो डेली वेजेस, जो हर एक दिन पे मजदूरी करके अपना घर चलाते थे, नौकर, घड़ी बनाने वाले, केक बनाने वाले, जूता बनाने वाले, ठीक है, दुकान चलाने वाले, यानी समाज के एकदम निचले तबके के लोग थे, वो जैकोबिन के मेंबर थे। आओ आप देखोगे जब जैकोबिन, जब फ्रांस में ये जैकोबिन की गवर्नमेंट आती है, जब ये रिपब्लिक बनाता है, तो 21 साल के ऊपर हर एक व्यक्ति को वोट देने का अधिकार दे देता है। लेकिन वहीं कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्च में हम देखेंगे जब नेशनल असेंबली आती है तो उसी व्यक्ति को वोट देने का अधिकार मिला, मिलता, मिला था जो व्यक्ति 3 दिन के मजदूरी का टैक्स देता था। ठीक है, तो यानी कि आप देखो कि जैकोबिन्स तो बहुत ही अच्छे थे, यानी कि हर व्यक्ति को वोट देने का अधिकार दे दिया, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये व्यक्ति जिसका फिगर आपको दिख रहा है बहुत ही खतरनाक व्यक्ति था, एकदम करेजवा हिला दे हलो। चलिए आगे देखो, ये जो जैकोबिन्स जो थे वो एक स्पेशल ड्रेस पहनते थे जिसे इन्हें सन क्लटन्स भी कहते थे। ये ड्रेस क्या था तो आप देखोगे फ्रांस में जब राजाशाही थी तो वो लोग एक थर्ड क्वार्टर पैंट की तरह एक पैंट पहनते थे, ठीक है, हाफ पैंट की तरह, जिसमें एक नी ब्रीचेस लगा हुआ रहता था, ठीक है, और वो काफ़ी महंगा आता था और सोना और चांदी का बना हुआ होता था। अब ये क्या थे, अब ये जो सैन क्लटन्स था इनमें ये नी ब्रीचेस नहीं रहता था और ये पैंट बिल्कुल फुल पैंट रहता था, ये बिल्कुल ऐसा पैंट रहता था जो कि डॉक वर्कर लोग यूज करते थे, वैसे वर्कर जो कि समुद्र के किनारे काम करने वाले वर्कर लोग यूज करते थे, उसी तरह ये फुल पैंट ये लोग पहनने लगे, ठीक है। और ये जो सन क्लटन्स जो होते थे यानी जैकोबिन्स के जो मेंबर होते थे वो एक लाल टोपी पहनते थे जिसका मतलब होता था लिबर्टी, लेकिन वुमेन को लाल टोपी पहनना अलाउडेड नहीं था।
अब हम क्या देखते हैं कि 1793 से 1794 यानी एक साल का जो पीरियड था, इसे आतंक का समय कहा गया। अब आतंक का समय क्यों कहा गया? अभी मैंने बोला था वो रॉबर्सपियर जो था बहुत ही खतरनाक व्यक्ति था। वो रिपब्लिक को चलाने के लिए, वो सोचा रिपब्लिक कैसे चलेगा, तो रिपब्लिक को चलाने के लिए बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल करेंगे और लोगों को पनिश करेंगे, तभी हमारा रिपब्लिक सही से चलेगा। और यहाँ तक कि लुइस सिक्सटीन को ये ट्रीजन के यानी कि राजद्रोह करने के जुर्म में उसको भी ये फांसी की सजा यानी कि उसका सर धड़ से अलग कर देता है, उसको ग्लूटिन करा देता है। अब देखिएगा आगे ग्लूटिन होता क्या है। तो सबसे पहले जो ही व्यक्ति को ये अपना इनेमी दुश्मन समझता था उसे ये क्या करता था, ग्लूटिन करा देता था। अब ग्लूटिन में कौन कौन आएगा, किसे किसे इनेमी देखता था ये देखते हैं। तो उनका नाम था एक्स नोबल, एक्स क्लर्जी। अब पूछोगे ये एक्स नोबल क्या होता है, तो एक्स नोबल होता है मतलब एक्स का नाम सुने हो। अब एक्स जैसे ही हम बोले बहुत कोई को अपनी एक्स याद आ रही होगी या किसी को याद रहा होगा। तो भैया एक्स मतलब होता है बीटा हुआ, ठीक है, जो बीत गया, अभी नहीं है, पहले हुआ करता था। तो वैसे नोबल्स, वैसे सामंत जो पहले हुए करते थे, वैसे क्लर्जी जो पहले हुए करते थे, मतलब वो पादरी जो पहले होते थे अब नहीं है। यहाँ तक कि दूसरे पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर्स को भी अपना दुश्मन समझता था। और इतना ही नहीं, उन्हीं के जो पार्टी के मेंबर थे उनको भी अगर उनके साथ इनकी मतभेद हो गई, अगर वो इसकी बातों को नहीं मान रहे तो उसे भी अपना ये दुश्मन समझता था, उसे गुलेटिन करा देता था। अब ये गुलेटिन क्या था? तो भैया यही देखो गुलेटिन है, ये एक बहुत ही बड़ा पोल है और उसमें एक ब्लेड लगा हुआ है और ये ब्लेड काफ़ी भारी होता था, यानी कि 60 से 70 केजी या 100-150 केजी का भी ब्लेड आता था। इन्हें क्या करता था, एक व्यक्ति इसका रस्सी को खोलता था, ये सटाक से नीचे गिरता था। और यहाँ पे दूसरे फिगर में आप देखोगे एक व्यक्ति इसमें बांधा हुआ है और जैसे ये नीचे गिरा उस व्यक्ति का सर कट के अलग हो गया, ठीक है। और इसको बनाया था डॉक्टर गुलेटिन ने। और उसने ने क्यों बनाया? क्योंकि जब किसी को मौत की सजा देनी रहे तो आसान मौत मरे, वाह, मारो भी तो आसानी से उसको दर्द नहीं दे। आप इसी तरह देखोगे यूएसए में भी इसी तरह का एक प्रचलन आया था, लेकिन वहां पे गुलेटिन नहीं करते थे, वहां पे इलेक्ट्रिक चेयर के सिद्धांत लाए थे लोगों ने। अब पूछोगे सर ये इलेक्ट्रिक चेयर क्या होता है? तो इलेक्ट्रिक चेयर क्या था, एक कुर्सी पे आपको बैठा दिया जाएगा और उसमें से एक बहुत ही तेज करंट पास करेगा, यानी हजार वाट दस हजार वाट का। जब हजार दस हजार वाट का आपके शरीर से करंट पास होगा तो आपका शरीर का बप्पा रे बप्पा धुरमुस निकल जीतो, सोचबो मत करा। आगे हम देखते हैं कि जैकोबिन के समय में क्या-क्या चेंजेस आया। तो जैकोबिन के समय में जो रॉबर्सपियरी थी उनकी गवर्नमेंट ने क्या किया कि जो मजदूरी है और जो प्राइस है उस पर लगाम लगा दिया, यानी किसी व्यक्ति को एक लिमिट से ज़्यादा मजदूरी नहीं मिलेगा, एक लिमिट से ज़्यादा किसी भी चीज़ का प्राइस नहीं हो सकता है। जो हम मीट है और जो ब्रेड है वो राशन की दुकान में मिलेगा, यानी एक व्यक्ति को पाँच के जी छः के जी से ज़्यादा कोई भी सामान लेने का अलाउडेड नहीं है।
किसानों को कहा गया कि जो भी आप उपजा रहे हो घर पे, वो आप लाके मार्केट में बेचो। मार्केट में नहीं, गाँव के मार्केट में नहीं, शहर के मार्केट में, सिटी में बेचो और उतना ही दाम पे बेचो जितना दाम पे गवर्नमेंट आपसे कहेगी। अब यहाँ पे सबसे बड़ा पीजेंट लोग अब नाखुश हो गए। क्यों नाखुश हुए? क्योंकि सामान पैदावार करने में, किसी भी चीज़ का प्रोडक्शन करने में ज़्यादा पैसा भी लग सकता है, कम पैसा भी लग सकता है। तो वो जो प्राइस होगा आपका फ्लैक्चुएट करेगा, वो ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। लेकिन गवर्नमेंट क्या कर दिया, कहा कि नहीं फिक्स है। और आप देखोगे फ्रांस में सर्दी बहुत कस के पड़ी है, यानी कि फसल बर्बाद हुई, तो इनका बहुत ही ज़्यादा पैसा लगा था फसल उपजाने में, और लेकिन गवर्नमेंट क्या किया उसके अनुसार इनको पैसा कम दे रहा था। और तो और उस समय एक वाइट उजला आटा लोग खाते थे, ठीक है, उजला आटा नॉवेल्स लोग खाते थे, और ये पीजेंट लोग इनको उपजाने में बहुत ही पैसा लगता था। उसे पीजेंट लोग यानी कि मजदूर और किसान लोग बहुत ही ज़्यादा पैसा कमा लेते थे। लेकिन गवर्नमेंट क्या किया, इसको बैन कर दिया और एक होल व्हीट, जिसको इक्वलिटी ब्रेड कहता था, इक्वलिटी ब्रेड कहता था, वो ब्रेड को कहा कि मार्केट में बेचो। अब कहोगे होल व्हीट क्या होता है, तो पतंजलि होल आटा का नाम सुने हो? अरे वही आटा जिसमें हल्का हल्का चोकर मिला हुआ रहता है, जो कि पेट के लिए बहुत ही लाभदायक होता है, जिसको इक्वलिटी ब्रेड बोला, ठीक है। आगे हम देखेंगे कि वहां पे क्या था, एक तरह का प्रचलन था जो कि नॉवेल्स लोग हैं उन्हें सर कहेंगे, ठीक है, अपने से बड़े लोगों को सर और मैडम कहेंगे। तो ये कहा कि नहीं, उनको सर मैडम नहीं कहना है, उनके जगह पे जो मेल है उनको बोलेंगे सिटीजन और जो फीमेल है उनको बोलेंगे सिटुएनी। मतलब सिटीजन्स का दर्जा, सिटीजन्स बोलने का चलन वहां से स्टार्ट किया। किसने स्टार्ट कराया? जैकोबिन्स ने। और तो और इन्होंने चर्च को शट डाउन करा दिया, कहा कि सिटी में चर्च नहीं रहेगा, फ्रांस में चर्च ही नहीं रहेगा, क्योंकि चर्च में आप क्या देखोगे कि स्पेशल तरह का टैक्स लगाता था, वो टैक्स का क्या नाम था वो आप लोग सोच लो, क्योंकि लास्ट में एक MCQ उसी के नाम से, वो भी मैं बता दूंगा तो आगे का मजा किरकिरा हो जाएगा। तो चर्च की बिल्डिंग को बंद कर दिया गया और उसके बिल्डिंग को गवर्नमेंट के बैरक्स में, यानी कि वहां पे सेना लोग रहेगा उसमें चेंज कर दिया, तो ऑफिस में चेंज कर दिया। अब देखो तो शहर में जो लोग रहते थे उनको एक समय तो छोड़ दो, लेकिन गांव के जो लोग रहते हैं उनके लिए रिलीजन बहुत ही बड़ा मायने रखता है। अब उनसे आप उनका रिलीजन छीनोगे तो वो लोग गुस्सा हो जाएंगे। तो बहुत सारे लोग जैकोबिन गवर्नमेंट के खिलाफ गुस्सा थे, पीजेंट लोग अलग गुस्सा थे, दूसरे पॉलिटिकल पार्टी के लोग अलग गुस्सा थे, नोबेल्स और राजा लोग तो गुस्सा था ही, और ऊपर से रिलीजियस पार्टी के लोग यानी कि पोप भी गुस्सा था, और धर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट था फ्रांस के समय में उस समय, ठीक है। आगे हम देखते हैं कि ये जैकोबिन गवर्नमेंट फेल क्यों हो जाता है। अब जैकोबिन गवर्नमेंट फेल क्यों होता है, तो आप देखो तो इसकी जो पॉलिसी थी बिल्कुल सही नहीं थी, जिसे भी पकड़ता था उसे गोलिटिन कर देता था। अंत में क्या होता है, रॉबर्सपियरी पे भी देशद्रोह का चार्ज चलता है और उसे भी गुलेटिन कर दिया जाता है, यानी कि जिससे वो दूसरे को मौत बात रहा था उससे उससे भी मौत हो जाती है। अब मजा आया ना भिड़ू, मजा आया, बहुत सबको माथा उड़ाता था, इसका भी माथा उड़ गया। हम क्या देखते हैं, जैसे ही जैकोबिन गवर्नमेंट खत्म होता है तो जो मिडिल क्लास के जो पैसे वाले लोग होते हैं वो लोग पावर पे आ जाते हैं, और इनका जो पॉलिटिकल ग्रुप था उसका नाम था गिरोडिन्स। ठीक है, हम एक पॉलिटिकल क्लब देखे थे द जैकोबिन क्लब, एक और क्लब है गिरोडिन्स। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाया और कहा कि इसमें सिर्फ वही व्यक्ति वोट दे सकता है जो कि प्रॉपर्टी रखता है, जो कि शुरू में नेशनल असेंबली के समय था। ठीक है, मतलब उसमें क्या था, तीन व्यक्ति, तीन समय का जो, तीन दिन का जो व्यक्ति पैसा देता है, तीन व्यक्ति का जो टैक्स देता है तीन दिन के मजदूर का, उसी को हम क्या करेंगे, वोट देने का अधिकार देंगे। अब उसी तरह उसी व्यक्ति को वोट देने का अधिकार होगा जिसके पास पैसा होगा। तो इन्होंने समाज बढ़िया से चले, मेरा शासन अच्छा से हो, उसके लिए इन्होंने क्या किया, एक डायरेक्टरी बनाया। अब ये डायरेक्टरी क्या था, ये पांच व्यक्ति का मिला हुआ डायरेक्टरी था, इसमें दो इलेक्टेड लेजिस्लेटिव काउंसिल होता। यानी कि क्या था, जैकोबिन में हम क्या देखे थे, एक व्यक्ति के पास पावर आ गया था। अब कहा कि एक व्यक्ति के पास पावर नहीं होगा, ये पावर कितने के पास होगा, तो पांच व्यक्ति के पास पावर होगा। अब ये जो डायरेक्टर्स थे, जो कि पांच व्यक्ति थे डायरेक्टरी के, एग्जीक्यूटिव के, ये लेजिस्लेटिव काउंसिल के साथ हमेशा लड़ते झगड़ते रहते थे। ठीक है, अब इन्हीं में क्या था, ये डायरेक्टरी फ्रांस में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुए थे। क्यों? क्योंकि इनका जो सेनापति था उन पे इनको, इन पे बहुत भरोसा था। उनका नाम था नेपोलियन बोनापार्ट। और ये नेपोलियन बोनापार्ट पर्सिया की जो युद्ध हुई थी उसमें ये बहुत ही बहुत ही बढ़िया कहा था, एक बहुत ही पावरफुल सेनापति था। ठीक है, और उन्हें जीत दिलाई थी कौन, नेपोलियन बोनापार्ट ने। अब यहाँ पे आप देखोगे कि क्या हुआ, ये जो डायरेक्टर्स थे ये हमेशा लड़ते झगड़ते रहते थे पावर को लेकर के, तो जिसके चलते फ्रांस में पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी आई, जिससे कि नेपोलियन जो कि एक सेनापति था, एक मिलिट्री डिक्टेटर के रूप में उभरा और 1804 आते आते डायरेक्टरी को वहां से हटा देता है और सत्ता पे एक डिक्टेटर बैठता है फ्रांस में। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं। अब अब मैंने आपको कहा था कि लास्ट तक बने रहना, तो हम कुछ क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे, तो चलिए अब क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि रेन ऑफ टेरर से आप क्या समझते हो? ये वीडियो के पीछे जाओ, पूरा का पूरा मैंने डिस्कस किया, उसे सुनो और बढ़िया से क्वेश्चंस का आंसर दो। दूसरा है कि रेन ऑफ टेरर के समय क्या क्या चेंजेस आया, तो क्या क्या चेंजेस आया था, इक्वलिटी ब्रेड, ठीक है, पीछे जा करके देख लो। अगला क्या था, डायरेक्टरी रूल फ्रांस में क्या था, तो डायरेक्टरी रूल से आप क्या समझते हो? डायरेक्टरी रूल है मतलब कि पांच व्यक्ति मिलकर शासन करेंगे, लेजिस्लेटिव काउंसिल अलग रहेगी, ठीक है, पावर एक हाथ में नहीं रहेगा। और ये बताओ कि नेपोलियन किस तरह से सत्ता पर बैठा, discuss the rise of Napoleon. ठीक है, अगला कुछ MCQ देख लेते हैं। तो पहले बताइए कि जैकोबिन क्लब के मेंबर्स को क्या कहा जाता था, सन क्लटन्स। दूसरा क्वेश्चन है आपका, 21 सितंबर 1792 को फ्रांस क्या डिक्लेयर किया गया? तो 21 सितंबर 1792 को फ्रांस एक रिपब्लिक डिक्लेयर किया गया। अब हमको ये बताओ कि फ्रांस कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्च कब डिक्लेयर किया गया, कौन से ईयर में? इसका आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर देना। तीसरा, कौन सा फैक्टर है जो कि नेपोलियन को के उदय होने में, नेपोलियन के राइज होने में इंपॉर्टेंट है? तो इसका आंसर है option C, political instability of Directory. अगला हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो जो फ्रांस का जो नेशनल एंथम है मर्साइल, ठीक है, मार्सेल्स, इसे किसने कंपोज किया? तो इसका आंसर करना है Robert de Lisle, option C. पांचवा हम देखते हैं रेड कैप जो सन क्लटन्स लोग पहनते थे, यानी जैकोबिन के मेंबर जो पहनते थे, वो किस चीज का सिंबल है? तो आंसर क्या है? लिबर्टी। क्वेश्चन नंबर सिक्स हम देखते हैं कि फ्रांस में यानी seventy ninety, seventy eighty nine, sorry, seventy eighty nine के पहले जब रिवॉल्यूशन नहीं चल रहा था तो कौन सा पॉलिटिकल बॉडी फ्रांस को रिप्रेजेंट करते थे? तो इसका आंसर स्टेट जनरल है। अगला, गिलोटिन french revolution के समय किस चीज, गिलोटिन का मतलब क्या होता था? सीधा सीधी क्वेश्चन है। तो इसका आंसर होगा लोगों के सर को धर से उड़ा दो, यानी मुंडी काट देना एकदम। गिलोटिन का मतलब सर अलग, छपाक। आगे हम देखते हैं french revolution कब हुआ? इसका आंसर आप बताओ, इसे आंसर तो मैंने यहाँ दे ही दिया है, 14 जुलाई 1789 को। आगे हम देखते हैं लुइस 16 को किस जुर्म के तहत गिलोटिन किया गया? तो इसका आंसर है राजद्रोह, ट्रीजन, ऑप्शन बी। अगला हम देखते हैं कि जो तीथे है वो फ्रांस के पीजेंट द्वारा किसके द्वारा कलेक्ट किया जाता था? फ्रांस के पीजेंट लोग देते थे तो कौन किनको देते थे? तो आंसर है इसका चर्च को देते थे, ऑप्शन ए। तो आज के लिए इतना ही, अगले पार्ट में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जाते जाते लाइक करते जाइए, शेयर करते जाइए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.